हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार Maths Vatika में। दोस्तों मैं हूं Rupesh Yadav और इस वीडियो में हम लोग मैथमेटिक्स के 10 वैसे क्वेश्चन को देखेंगे जो रेलवे एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। इससे पहले भी हमने इस सीरीज़ के वीडियोस को अपलोड किया है, जिसके प्लेलिस्ट का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके अलावा प्ले स्टोर से Maths Vatika एप्लीकेशन को डाउनलोड करके आप हमारे साथ पेड बैच में भी जुड़ सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज के क्लास को। देखिएगा, पहला क्वेश्चन आपके सामने है और मोस्ट रिपीटेड यह आपका क्वेश्चन है किसी भी एग्जाम के लिए। बोला यह गया है कि निम्न में से कौन से जोड़े सह अभाज्य है। सह अभाज्य को हम लोग अंग्रेजी में बोलते हैं को प्राइम नंबर, और को प्राइम नंबर वैसी दो संख्याओं को बोलते हैं जिनका एचसीएफ एक हो। इसको हम ऐसे भी कह सकते हैं कि वैसी दो संख्या जो केवल एक से कटे सह अभाज्य संख्याएं कहलाती है। जैसे अगर हम आपसे कहें सात और आठ, सात और आठ दोनों देखिए केवल कितना से कटेगा सर, यह दोनों केवल एक से कटेगा। ध्यान रहे, अभाज्य होना जरूरी नहीं है सहअभाज्य के लिए, यहाँ बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होता है। सहअभाज्य होने के लिए संख्याओं का अभाज्य होना जरूरी नहीं है, कोई दो संख्या सहअभाज्य संख्या हो सकता है, बस कंडीशन एक ही है कि वह दोनों केवल एक से कटना चाहिए। तो सात और आठ केवल एक से कटेगा, इसके अलावा और किसी से नहीं कटेगा। आप अब ऐसे मत सोचिएगा कि आठ तो सर दो से भी कटेगा, आठ तो चार से भी कटेगा। हमें क्या देखना है कि दोनों का दोनों केवल एक से अगर कट रहा है तो यह आपका सहअभाज्य होगा। उसी तरीके से अगर हम आपसे कहें कि नौ और तेईस, क्या यह दोनों सहअभाज्य संख्या होगा? हाँ सर, यह दोनों बिल्कुल सहअभाज्य संख्या होगा, क्योंकि यह दोनों का दोनों संख्या केवल एक से कटेगा। ठीक है, दोनों का दोनों किससे कटेगा? केवल एक से कटेगा। उसी तरीके से अगर हम आपसे कहें कि 18 और 15 क्या सहअभाज्य संख्या होगा? सर 18 और 15 सहअभाज्य संख्या नहीं होगा, क्योंकि यह दोनों का दोनों कितना से कटेगा? तीन से कट जाएगा। तो एक के अलावा अगर और किसी से कट जाए तो वह सहअभाज्य संख्या नहीं होगा। ओके, चलिए तो विकल्प ए को देखिए, दोनों का दोनों सम है तो यह तो दो से कटेगा ही, मतलब यह दोनों का दोनों आपका सहअभाज्य संख्या नहीं होगा। इसको देखिए, अंकों का योग चार एक पाँच एक और एक छः यानी तीन से कट जाएगा, तीन एक चार और दो छः यानी जिस संख्या के अंकों का योग तीन से कटेगा वह संख्या तीन से कट जाएगा, तो यह दोनों का दोनों तीन से कट जाएगा, मतलब यह दोनों का दोनों सहअभाज्य संख्या नहीं होगा। विकल्प डी को देखिए, अंतिम में पाँच है, अंतिम में जीरो है, जिस संख्या के अंतिम में पाँच या जीरो होता है वह पाँच से कटता है, तो यह संख्या भी पाँच से कटेगा, यह संख्या भी आपका पाँच से कटेगा, यानी यह दोनों भी कभी सहअभाज्य संख्या नहीं हो सकता है। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? हमारा आंसर विकल्प सी हो जाएगा। ध्यान रहे, सह अभाज्य संख्या के लिए दोनों संख्या का अभाज्य संख्या होना जरूरी नहीं है, बस एक कंडीशन है कि दोनों का दोनों केवल एक से कटना चाहिए, इसके अलावा और किसी से नहीं कटना चाहिए। एक क्वेश्चन आपका जुड़वा अभाज्य संख्या से भी पूछा जाता है। जुड़वा अभाज्य संख्या, जुड़वा अभाज्य संख्या होने के लिए दोनों संख्या का अभाज्य होना बहुत जरूरी है। ध्यान रखिएगा, जुड़वा अभाज्य संख्या वैसी दो अभाज्य संख्या को बोलेंगे जुड़वा अभाज्य संख्या वैसी दो अभाज्य संख्या को बोलेंगे जिसके बीच में दो का अंतर, जैसे पाँच और सात, देख लीजिए पाँच और सात दोनों का दोनों अभाज्य है और इसके बीच में दो का अंतर है, तो यह जुड़वा अभाज्य संख्या कहलाएगा। सात और नौ जुड़वा अभाज्य संख्या नहीं कहलाएगा क्योंकि दोनों का दोनों अभाज्य नहीं है, दो का अंतर है लेकिन यह अभाज्य है यह अभाज्य नहीं है, तो यह जुड़वा अभाज्य संख्या नहीं कहलाएगा। तो जुड़वा अभाज्य संख्या उसको बोलेंगे, वैसी दो अभाज्य संख्या को बोलेंगे जिसमें दो का अंतर होगा, जबकि सह अभाज्य किसी दो संख्या को हम बोल सकते हैं जो केवल एक से कटे, इसके अलावा और किसी से ना कटे। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पे क्या है, बोला है यदि ए स्क्वायर प्लस एक बट्टा ए स्क्वायर का मान तीन हो तो ए क्यूब प्लस एक बट्टा ए क्यूब का मान क्या होगा। ध्यान से यहाँ पे जो कॉन्सेप्ट है उसको समझिएगा। अगर मान लीजिए हमारे पास x plus एक बट्टा एक्स का मान होता, ठीक है, इसका मान मान लीजिए कि अगर a दे दिया जाए और इसके बेसिस पर हम लोगों से पूछा जाए कि एक्स स्क्वायर प्लस एक बट्टा एक्स स्क्वायर का मान क्या होगा, तो हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे जो भी वैल्यू आपका दे रखा है ना उसका हम लोग स्क्वायर करके दो घटाते हैं, यानी हम करते हैं ए स्क्वायर माइनस दो। जैसे देखिएगा अगर x plus एक बट्टा एक्स का मान है सात तो इसका मान हो जाएगा सात का स्क्वायर माइनस दो, उनचास माइनस दो यानी कि सैंतालीस। अगर x plus एक बट्टा एक्स का मान है तेरह तो इसका मान हो जाएगा तेरह का स्क्वायर माइनस दो यानी एक सौ उनहत्तर माइनस दो एक सौ सड़सठ। अगर x plus एक बट्टा एक्स का मान यहाँ पे दे रखा है दस तो इसका मान क्या हो जाएगा दस का स्क्वायर माइनस दो यानी कितना अंठानवे। अब मान लीजिए कि क्वेश्चन में क्या करें ना कि इसी का वैल्यू दे दिया एक्स स्क्वायर प्लस एक बट्टा एक्स स्क्वायर का वैल्यू दे दिया अंठानवे और हमें पता करना है x plus एक बट्टा एक्स का मान क्या होगा, ठीक है, इसका मान दे दिया और इसका मान पूछा है। पावर एक वाला का मान देकर के दो वाला का मान पूछेगा तो स्क्वायर माइनस दो करेंगे, लेकिन पावर दो वाला का मान देकर के पावर एक वाला का मान पूछेगा तो हम क्या करेंगे, तो हम सोचेंगे कि ऐसी कौन सी संख्या है जिसके स्क्वायर में से दो घटाने पर अंठानवे आएगा। तो सर ऐसी संख्या तो 10 होगा, इसका मतलब है कि इसका जो वैल्यू हो जाएगा वह कितना हो जाएगा, 10 हो जाएगा। तो इस बेसिस पर हम लोग जो है वह x plus एक बट्टा एक्स का मान तय कर सकते हैं, ठीक है। दूसरा देखिए, अगर क्वेश्चन में x plus एक बट्टा एक्स का मान दे रखा हो a और हम लोगों से पूछा जाए x cube plus एक बट्टा एक्स क्यूब का मान क्या होगा, क्यूब वाला का अगर मान निकालना होगा तो इस इस बार हम लोग क्या करेंगे कि यहाँ पे जो वैल्यू है एक बार इसका करेंगे क्यूब और एक बार इसी वैल्यू का करेंगे तिगुना और घटा लेंगे, आंसर हमारा आ जाएगा। इस क्वेश्चन के अंदर हम लोग इस दोनों मेथड का उपयोग करने वाले हैं, ठीक है। तो पहली चीज देखिए, पहली चीज तो यहाँ पे हम क्या करेंगे कि ए स्क्वायर प्लस एक बट्टा ए स्क्वायर का जो मान दे रखा है इससे हम ए प्लस एक बट्टा ए का मान निकालेंगे। तो ए प्लस एक बट्टा ए का मान कैसे निकालेंगे, तो देखिएगा, हम सोचेंगे कि ऐसी कौन सी संख्या है जिसके स्क्वायर में से दो घटाने पर तीन आएगा, तो ऐसा संख्या हो जाएगा रूट पाँच, क्योंकि रूट पाँच का स्क्वायर होगा पाँच और पाँच में से दो माइनस करेंगे तीन। ठीक है, यही चीज़ तो आपने देखा है ना, ए प्लस एक बट्टा ए का मान दे करके इसका मान पूछता है तो क्या करते हैं, स्क्वायर माइनस दो करते हैं। तो इसका मान दे रखा है तो हम सोचेंगे कि ऐसा कौन सा संख्या होगा जिसके स्क्वायर में से दो घटाने पर तीन आया होगा, तो ऐसा संख्या तो रूट पाँच ही होगा। यानी इससे हमें पता लग गया कि ए प्लस वन बट्टा ए का मान क्या होगा। और जब ए प्लस वन बट्टा ए का मान निकल गया, मतलब इसका वैल्यू आ गया। अब देख लीजिए इसका मान पूछा है, यानी एक्स क्यूब प्लस एक बट्टा एक्स क्यूब का मान पूछा है, तो अब यहाँ पे जो भी वैल्यू है ए प्लस वन बट्टा ए का जो भी वैल्यू है, एक बार उसका करेंगे क्यूब, एक बार करेंगे तिगुना और घटा लेंगे। यानी एक बार हम करेंगे रूट पाँच का क्यूब और एक बार करेंगे इसको हम तिगुना, यानी कि तीन गुना रूट पाँच, और उसके बाद हम क्या करेंगे इसको घटा लेंगे। रूट पाँच का क्यूब क्या होगा, पाँच रूट पाँच हो जाएगा, और माइनस तीन में रूट पाँच से गुना करेंगे तीन रूट पाँच हो जाएगा। पाँच रूट पाँच में से तीन रूट पाँच माइनस करिए कितना हो जाएगा, दो रूट पाँच। तो आपका इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो आपका हो जाएगा विकल्प बी, यानी कि दो रूट पाँच। रूट पाँच का क्यूब यानी कि रूट पाँच गुना रूट पाँच गुना रूट पाँच, रूट पाँच में रूट पाँच से गुना करेंगे तो पाँच हो जाएगा, और एक रूट पाँच जो है वह एक पाँच जो है वो आपका रूट के भीतर रह जाएगा। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन देखिएगा नंबर चार, यहाँ पे हमें बताना है, यहाँ जो आंकड़ा दे रखा है उसका मानक विचलन बताना है। मानक विचलन देखिए निकालने का शॉर्ट तरीका क्या है। सबसे पहले हम निकालेंगे माध्य। हमें क्या निकालना पड़ेगा, पहले इसका माध्य निकालना पड़ेगा। तो माध्य क्या होता है, आंकड़ों का योग बट्टा आंकड़ों की संख्या। माध्य बोले या औसत बोले सेम ही चीज होता है। तो आंकड़ों का योग करिए, दस और ग्यारह इक्कीस, इक्कीस और बारह, इक्कीस और बारह तैंतीस, तैंतीस और नौ बयालीस और आठ पचास। संख्या कितना है, एक दो तीन चार पाँच, पचास बट्टा पाँच यानी कि दस, माध्य हो जाएगा दस। माध्य क्या होता है, आंकड़ों का योग बट्टा आंकड़ों की संख्या। तो जो भी आंकड़ा दिया गया है सबको जोड़ेंगे तो पचास आएगा, आंकड़ों की संख्या है पाँच, पचास बट्टा पाँच करेंगे वैल्यू कितना आएगा दस, तो माध्य निकल गया दस। अब माध्य निकालने के बाद क्या करना है, गौर से देखिएगा, इस माध्य में से बारी बारी से सभी संख्या को घटा के स्क्वायर करेंगे। तो 10 में से 10 माइनस करिए 0, 0 का स्क्वायर हो जाएगा 0, प्लस 10 में से 11 माइनस करिए माइनस एक, माइनस एक का स्क्वायर हो जाएगा प्लस एक, नेगेटिव भी संख्या होगा, आप स्क्वायर करिएगा तो पॉजिटिव हो जाएगा। आगे 10 में से 12 माइनस करेंगे माइनस दो, माइनस दो का स्क्वायर कितना हो जाएगा चार हो जाएगा, प्लस चार हो जाएगा। 10 में से 9 माइनस करेंगे एक, एक का स्क्वायर एक होगा, 10 में से 8 माइनस करेंगे दो, दो का स्क्वायर कितना हो जाएगा चार हो जाएगा। और इस बट्टा में देख लीजिए कितना आंकड़ा है, पाँच आंकड़ा है, पाँच से भाग करिएगा तो इससे आपका निकल जाएगा प्रसरण। इससे क्या निकलेगा, इससे आपका निकल जाएगा प्रसरण। ठीक है, प्रसरण निकालने का यह आपका तरीका हो गया। पहले हम निकालेंगे माध्य और माध्य में से बारी बारी से सभी संख्याओं को घटा के उसका स्क्वायर करेंगे। तो 10 में से 10 0, 0 का स्क्वायर 0, 10 में से 11 माइनस एक, माइनस एक का स्क्वायर एक। अब इसको जोड़िए, चार एक पाँच, चार नौ एक दस, दस बट्टा पाँच यानी कितना हो जाएगा दो। तो प्रसरण आपका आ गया है दो, और प्रसरण एक बार आ गया तो मानक विचलन जो होता है वो आपका रूट अंडर प्रसरण होता है। मानक विचलन क्या होता है? मानक विचलन बराबर होता है आपका रूट अंडर प्रसरण, ठीक है। रूट अंडर क्या होता है? प्रसरण। तो प्रसरण कितना है? दो है, यानी कि रूट दो, यही आपका इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। यानी विकल्प बी जो है वह आपका यहाँ पे इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए एक चीज और ध्यान रहे कि अगर मान लीजिए प्रसरण चार होता तो मानक विचलन क्या हो जाता है? रूट चार करते तो वैल्यू दो आता। और जब भी रूट के भीतर कोई भी संख्या होता है उसको जब बाहर निकालते हैं तो प्लस माइनस आता है, लेकिन मानक विचलन आपका कभी भी नेगेटिव नहीं होता है, हमेशा क्या होता है? पॉजिटिव होता है। तो नेगेटिव आपको नहीं लेना है, ओके। चलिए तो यहाँ जो आपका आंसर होगा वो क्या होगा? रूट दो होगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, यह आपका पाई चार्ट से है। बोला निम्नलिखित वृत्त चार्ट में कुछ फसलों के वार्षिक उत्पादन टन में दिए गए हैं। यदि कुल उत्पादन 9000 टन था तो चावल के उत्पादन की मात्रा टनों में बताएं। हमें किसका उत्पादन बताना है? चावल का उत्पादन बताना है टनों में। यहाँ पे देखिए डाटा नहीं दिख रहा था इसलिए अलग से लिखा गया है। चावल का उत्पादन कितना डिग्री है? 40 डिग्री। व्हीट यानी गेहूं का उत्पादन है 100 डिग्री, शुगर का उत्पादन है 80 डिग्री और अदर जो है वो उत्पादन है आपका 140 डिग्री। पाई चार्ट का जो डाटा होता है वह या तो डिग्री के फॉर्म में देता है या फिर परसेंटेज के फॉर्म में। जब परसेंटेज के फॉर्म में देगा तो पूरा मिला के 100% होगा और अगर डिग्री के फॉर्म में देगा तो पूरा मिला के 360 डिग्री। डिग्री के फॉर्म में 360 डिग्री का मतलब होता है टोटल और परसेंटेज के फॉर्म में 100% का मतलब होता है टोटल। अब क्वेश्चन में देखिए क्या बोला है, कुल उत्पादन है 9000 टन, या 9000 टन जो है वो आपका कुल उत्पादन है। आप एक चीज बताइए कि डिग्री के रूप में कुल उत्पादन कितना है? 360 डिग्री। इसका मतलब ये जो 9000 टन है ना, ये आपका 360 डिग्री का मान है। तो जितने डिग्री का मान है उससे अगर भाग करिएगा तो एक डिग्री का मान निकलेगा। कुल उत्पादन कितना टन है? 9000 टन है, जबकि डिग्री के रूप में कुल उत्पादन सबको जोड़ेंगे तो कुल उत्पादन और सबको जोड़ेंगे तो 360 डिग्री, यानी डिग्री के फॉर्म में कुल उत्पादन 360 डिग्री, जबकि रियल में 9000 यानी कि 9360 डिग्री का मान है, तो 360 से भाग करेंगे तो एक डिग्री का मान निकलेगा। आगे देखिए हमें क्या बताना है, चावल का उत्पादन। तो चावल का उत्पादन कितना है? 40 डिग्री। तो हमें 40 डिग्री का मान निकालना है, तो हम इसमें कितना से गुना करेंगे? 40 से गुना करेंगे। जितने डिग्री का मान देगा उतना से करना है भाग, और जितने डिग्री का मान पूछेगा उतना से करना है गुना। जिसका मान देगा उससे करना है भाग, और जिसका मान पूछेगा उससे करना है गुना। सोल्व करिए इसको। यहाँ पे आप काटते हैं तो यह कैंसिल हो जाएगा, चार नवा छत्तीस, नौ हो जाएगा। नौ से अगर इसको आप काटते हैं तो एक हज़ार, यानी चावल का जो उत्पादन होगा वह कितना हो जाएगा? एक हज़ार टन हो जाएगा। उसी तरीके से अगर आपसे पूछा गया होता गेहूं का उत्पादन यानी कि 100 डिग्री का मान, तो हम कितना से गुना करते इसी में 40 की जगह 100 से गुना करते। शुगर का उत्पादन पूछा गया होता हम 80 से गुना करते। कहने का यह मतलब है कि जितने डिग्री का मान देगा उतना से करना है भाग, और जितने डिग्री का मान पूछेगा उतना से करना है गुना। चलिए, तो कुछ अस्वस्थता के कारण इस क्लास को हम अभी कंप्लीट नहीं करा पा रहे हैं, इसके बचे क्वेश्चन को हम अगले वीडियो में डिस्कस कर देंगे। तो आज के लिए इतना ही, वापस मुलाकात होगी अगले दिन। Thank you, जय हिंद।